हेलो दोस्तों, welcome back. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raja cricket prediction में। तो आज हम बात करेंगे बिग बैश लीग 2022-23 के मैच नंबर सात के बारे में, जो खेला जाएगा 18 दिसंबर यानी 18 दिसंबर 2022। इसका जो वेन्यू रहेगा डॉकलैंड स्टेडियम रहेगा, मेलबर्न में रहेगा। उसका जो टाइम होगा भारतीय टाइम अनुसार एक बज के पैंतालीस मिनट पर दोपहर में ये मैच खेला जाएगा। तो पूरी वीडियो देखें, लास्ट तक देखें, आपको वीडियो बहुत कुछ समझ में आएगा और ये आपको काफ़ी मदद करेगी वीडियो, ठीक है, मैच के लिए। तो सबसे पहले हमारा WhatsApp नंबर आपकी स्क्रीन पर है eight four four seven nine three five three nine seven. इस नंबर को सेव कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें, ये आपके काफ़ी काम आने वाला है। कोई भी चीज़ समझ में ना आए तो डायरेक्टली WhatsApp पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लें और हमारा काम देखें। किसी भाई को टेलीग्राम ज्वाइन करने में दिक्कत हो रही है तो डायरेक्टली WhatsApp पर मैसेज कर देना कि राजा भाई टेलीग्राम का लिंक शेयर कर दो, हम आपको WhatsApp के थ्रू भी टेलीग्राम का लिंक शेयर करके टेलीग्राम ज्वाइन करवा देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो भाई वीडियो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, दोस्तों को बताएं, ठीक है, और चैनल को जरूर SCRIBE कर लें। तो सबसे पहले हम चलते हैं देखो उस मुकाबले की तरफ। ये जो मुकाबला है मेलबर्न रेनेगेट और सिडनी थंडर का है। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं हम सिडनी थंडर की टीम की तरफ कि क्या प्लेइंग इलेवन हो सकती है। तो सिडनी थंडर अभी एक ही मैच खेली है इस बैग बिग बैश में 2022-23 में एक मैच खेली है, वो मैच इसने जीता है, मेलबर्न स्टार को हराया था एक विकेट से। पहला ही मुकाबला था इस बिग बैश का। तो इनकी टीम में मुझे नहीं लगता कि कुछ चेंज होगा, क्योंकि विनिंग टीम है तो विनिंग टीम में चेंजेस बहुत मुश्किल से होते हैं, ठीक है ना। एक हो सकता है ओलिवर डेविस की जगह किसी और को ये खिला सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं है पर्सनली कि ये चेंज करेंगे कुछ। तो नज़र डालते हैं एक बार ओपनिंग की तरफ। इसकी जो ओपनिंग है मैथ्यू गिलके और अलेक्स हेल्स, अच्छी ओपनिंग है, अलेक्स हेल्स फॉर्म में है, ठीक है ना, और गिलक भी अच्छी बल्लेबाज हैं, बहुत तेज़ बल्लेबाज है। इसके बाद राइले रोसे, जेसन सांगा। देखो राइल रोसे भी फॉर्म में आए, खेल रहे थे, आपने देखा होगा कि वर्ल्ड कप में भी इन्होंने अच्छी पारियां खेली थी एक दो, उससे पहले भी मतलब इन्होंने अच्छी परफॉर्मेंस दी थी जब इंडिया आई थी साउथ अफ्रीका की टीम। इसके बाद जेसन सांगा कप्तान है इस टीम के, अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, मिडिल ऑर्डर में जान है। अलेक्स रोस बहुत ताबड़तोड़ बल्लेबाज हैं, पिछले मैच में भी इन्होंने बीस बाईस गेंदों में चालीस रन का स्कोर समथिंग किया था। तो और डैनियल सेम्स, ये भी मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, इनके तेज भी खेल लेते हैं, स्लो भी खेल लेते हैं, प्लस बॉलिंग में भी टीम की मदद करते हैं। तो मिडिल ऑर्डर इस टीम का बहुत अच्छा है। इसके बाद ओलिवर डेविस, ये भी बल्लेबाजी करते हैं, बैटिंग ऑलराउंडर हैं। इसके बाद आता है क्रिस ग्रीन का नंबर, ये भी बल्ला घुमा लेते हैं, लेकिन ये बॉलर में ही काउंट होते हैं। इनके सामने आप देखोगे कहीं जाकर तो बॉलिंग ऑलराउंडर लिख के आता है, लेकिन बल्ले से वो पारी इनकी देखने को मिलती नहीं है, ठीक है। इसके बाद आते हैं गुरिंदर संधू, जो प्रॉपर एक गेंदबाज हैं, और फजुल्ला फारूकी हैं, फजल फजल हक फारूकी हैं नंबर दस पर, ये भी बहुत अच्छी गेंदबाजी करा रहे हैं। और ब्रेंडन डॉकेट हैं, ये भी इनके गेंदबाज हैं। तो दो सिडनी थंडर एक स्ट्रॉन्ग टीम नज़र आती है। इसका रीज़न क्या है, ओपनिंग अच्छी है, मिडिल ऑर्डर अच्छा है, प्लस गेंदबाजी अच्छी है, ठीक है। तो ये टीम अच्छी परफॉर्मेंस देती आई है हमेशा से और इस बार भी देगी। अब अगली टीम की नज़र डालते हैं मेलबर्न रेनेगेड्स पर। मेलबर्न रेनेगेड्स की टीम भी एक मुकाबला खेली है, और ये जीती है, ठीक है ना। इसने ब्रिस्बेन हीट को हराया है और एक एक मतलब दोनों मैच जीत के आ रही हैं। अब बात करते हैं मेलबर्न रेनेगेड्स की, इसमें भी कुछ चीज़ों में चेंजेस हुए हैं टीम में। देखो ओपनिंग इनकी वही करेंगे, पहले भी यही थे सेम हार पर। उसके बाद निक मैडिसन कप्तान है इस टीम के, ये ओपनिंग करेंगे। इसके बाद नंबर तीन पर जो खेले थे जैक फ्रेशर खेले थे, लेकिन मुझे लगता है कि जैक फ्रेशर को चेंज कर सकते हैं क्योंकि अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी थी, या हो सकता है एक दो मुकाबले में इन लोगों को और भी मौका मिले। अगर जैक फ्रेशर नहीं खेलते हैं तो मर्कस स्टोनिस को ये सॉरी मर्कस हैरिस को ये खिला सकते हैं। नंबर चार पर है एरोन फिंच, बहुत ज़्यादा अच्छी फॉर्म में है नहीं, लेकिन ये स्कोर करेंगे एक दो मैच में ज़रूर, और बड़े प्लेयर हैं तो भाई ये ज़रूर खेलेंगे। इसके बाद नंबर पाँच पर आते हैं इस टीम की मिडिल ऑर्डर की जान जोनाथन बेल्स, हमेशा से इस टीम के लिए अच्छी परफॉर्मेंस देते आए हैं, मिडिल ऑर्डर में बहुत अच्छी बल्लेबाजी करते हैं। नंबर छः पर हैं आंद्रे रसेल, ये कभी भी चल जाते हैं भाई, इनका मूड है, ठीक है। नंबर सात पर है अकेला हुसैन, अच्छी गेंदबाजी करते हैं और ज़रूरत पड़ती है दस बीस रन की तो ये बल्ले से भी टीम के लिए योगदान दे देते हैं। नंबर आठ पर आते हैं बिल सदरलैंड, ये बॉलिंग ऑलराउंडर है, बल्ला भी घुमा लेते हैं, बॉलिंग कराते हैं। इसके बाद टॉम रॉजर्स फास्टर गेंदबाज हैं, केन रिचर्डसन फास्टर हैं, मुजीबुर रहमान स्पिनर हैं, ठीक है। तो ये टीम गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों में थोड़ी सी अच्छी हुई है कंपेरिजन टू प्रीवियस सीरीज या प्रीवियस लीग, प्रीवियस ईयर, पिछले मुकाब पिछले साल के मुकाबले इस साल ये टीम बेहतर नज़र आती है, क्योंकि कुछ चेंजेस हुए हैं और चेंजेस अच्छे हैं, जैसे कि आंद्रे रसेल का नाम शामिल हुआ है, जोनाथन वेल्स का हुआ है, ठीक है ना। बॉलिंग में भी काफ़ी चेंजेस हुए हैं, तो मज़ा आएगा इस बार, इस वाले मैच में मज़ा आएगा। सिडनी थंडर को मेलबर्न रेनेगेड टक्कर देने वाली है, अच्छी वाली फाइट देने वाली है इस मैच में। अब बात करते हैं PITCH REPORT की। देखो डॉकलैंड स्टेडियम ये मेलबर्न का ही ग्राउंड है, इसमें अभी तक टोटल 54 यानी चौवन मुकाबले खेले गए हैं और मज़े की बात यह है कि बैटिंग फर्स्ट ने 27 जीते हैं, बैटिंग सेकंड ने 27 जीते हैं, यानी ये बिल्कुल बराबरी वाला ग्राउंड है। ये नहीं कह सकते कि चेस वाले को बेनिफिट मिल रहा है या डिफेंड वाले को मिल रहा है, 50-50 है बिल्कुल। इसके बाद एवरेज स्कोर की बात करें तो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है 160, 160 रन, यानी कि ना बहुत ज़्यादा कम ना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अच्छा, लेकिन 160 मतलब एक अच्छा कह सकते हैं कि एवरेज है तो सही माना जाता है कि 170, 75, 80 रन पड़ने वाला ग्राउंड है। अब बात करते हैं हाईएस्ट स्कोर की, तो मेलबर्न रेनेगेड्स ने 222 रन पर चार विकेट के नुकसान पर बनाए थे, यहाँ पर ये आपका हाईएस्ट स्कोर है और लोएस्ट भी मेलबर्न रेनेगेड्स का है, सत्तावन पर ऑल आउट हो गई थी। अब स्कोरिंग पैटर्न देख लेते हैं एक बार, नीचे आपको दिख रहा होगा बिलो स्कोर 150, 150 से कम जो 15 बार बनाया है, स्कोर बिटवीन 150 से एक सौ उनहत्तर अट्ठारह बार बनाया है, स्कोर बिटवीन 170 टू 189 यानी 170 और एक सौ नवासी के बीच में 14 बार बना है, यानी स्कोर बड़ा बनता है। एबव स्कोर 190 यानी 190 से ऊपर जो स्कोर बना है वो सात बार बना है, चौवन मैचों में से सात बार। तो कह सकते हैं कि मतलब एक एवरेज ग्राउंड है और थोड़ा बैटिंग को सपोर्ट करता है। अब आगे चलिए एक बार हेड टू हेड मुकाबलों की तरफ नज़र डाल लेते हैं। तो पास्ट आल रिकॉर्ड्स ये कहते हैं कि टोटल अभी तक चौदह मैच हुए हैं इन टीमों के, चौदह में से नौ मैच जीती है मेलबर्न रेनेगेड्स, पाँच मैच जीती है सिडनी थंडर। यानी मेलबर्न रेनेगेड्स हमेशा हैवी रही है सिडनी थंडर पर, लेकिन रिकॉर्ड बदलते हैं, टीम बदली है, बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई हैं, तो इन रिकॉर्ड के आधार पर आप नहीं जा सकते हो। कहने का मतलब है कि मैच मज़ेदार होगा, डिपेंड करेगा टॉस किसने जीता है, बैटिंग किस तरीके की कर रहे हैं, प्लेइंग इलेवन किस किस को खिला रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें इसमें नोटिस करनी होंगी। तो सबसे पहले की प्लेयर्स की तरह नजर डाल लेते हैं, जो भी भाई DREAM11 वगैरह बनाते हैं वो इन्हें देख लें एक बार, काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी। सबसे पहले सिडनी थंडर, सिडनी थंडर की जो DREAM11 है ये आपके एलेक्स हेल्स मिलेंगे आपको, Alex Hales, Rilee Rossouw, Jason Sangha, Alex Ross, Daniel Sams, ये पांचों बल्लेबाज हैं। डेनियल सेम्स बॉलिंग भी करा लेते हैं। नीचे हैं गुरिंदर संधू, ये प्रॉपर गेंदबाज हैं। तो ये इनके की प्लेयर्स हैं सिडनी थंडर के, जो इस मैच में मुझे लगता है कि अच्छी परफॉर्मेंस देंगे। दूसरी तरफ मेलबर्न रेनेगेड्स की तरफ आते हैं, Sam Harper, Nick Maddinson, Jonathan Wells, Andre Russell, ये चारों बैटिंग में आपको अच्छी परफॉर्मेंस देंगे। अकील हुसैन एंड केन रिचर्डसन, देखो केन रिचर्डसन मैन गेंदबाज हैं ऑस्ट्रेलिया के, और ऑस्ट्रेलिया में ये सीरीज होती है तो ये हमेशा अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। तो ये, ये टीम के छः मैंने की प्लेयर्स मेलबर्न के बताए हैं, छः सिडनी के, ये आपको DREAM11 बनाने में काफ़ी मदद करेंगे और ये जो की प्लेयर्स हैं आपको इस मैच में बहुत कुछ करते दिखाई देंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आगे भी कोई वीडियो हो तो आपको वो मिल जाए। और click on bell icon, bell icon को ऑन कर ले, जिससे कि जो भी वीडियो हम डालेंगे वो आपको मिलती रहेगी, notification मिलता रहेगा। विनिंग टीम ऑन टेलीग्राम और WhatsApp, विनिंग टीम हमारी मिलती है टेलीग्राम और WhatsApp पर। WhatsApp नंबर है eight four four seven nine three five three nine seven और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है हमने, तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए, आपको हमारा काम बहुत पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।